सब्सक्राइब करें दोस्तों मैं अभी जा रहे हूं डिनर बनाने और डिनर में मैं बनाऊंगी मटर की रेसिपी मैं बनाँगी मोली का अचार बनेगा वन्देगा माने की तरह से बनाऊंगी और में चाहते हैं , मैं बनारेक रहों तो दोस्तों मैं आगे हूँ किचन में और यहां पिए देखिए मैं ताजा ताजा मटर छिल लेती हूँ सारा मटर मैं पहले छिल कर रख लूँगी बाकी बाद में भी बनाना होगा तो बना सकोंगी और मैं इस वार अलग तरीके से यह रेशिप्यू ट्राइ कर रही हूँ और आप लोग के साथ भी शेयर कर रही हूँ तो देखिए अभी मैंने आधा मटर अच्छी लिया है और इसे मैं अच्छे से धूख कर पैन में ले लेती हूँ और इसमें पानी डालकर इसे मैं गैस पर रख देती हूँ बलने के लिए और इसमें डालेंगे नमक और यह बहुत ही डिफरेंट तरीक से मैं बना रही हूँ पीसने का कोई जंजट ही नहीं है बहुत ही जल्दी यह बन जाएगा तो मैं जो बना रही हूँ वो मैं आप लो तो इसका जो है त्यार करेंगे थोड़ा थोड़ा पाई जाल कर तो यह देखिए आटा मैंने लगा लिया है अब इसे हम रेष्ट होने के लिए रख देंगे और साथ एक साथ हमारा जो है मटर भी वाइल हो गया है मैंने एक बार बीच में चेक किया है उसे मैं छान कर रख द जोड़ी आडिया है और इसमें हम डालेंगे तेल घरम ़ोल जाया जाता है यह दरख घरी मिर्ज और म 예थ हम डालेंगे मसाला जो फीन हम तक ताहलिगे और यह पाली मिर्ज फीन होल दब्ल्ड़ में शिन जानी में है लकबशे 30 second के लिए जादा नहीं भूनना होता है बस 30 second में अच्छे से जो है हमारा मसाला भून जाएगा अब इसमें हम डाल देते हैं काला नमक भी मैंने दोनों नमक यूज किया है जिसकी बहुत ही ज्यादा यह टेस्टी लगता है कभी आप इस तरह से ठ्राइ कीजिएगा आप नोको भी बहुत ही अच्छ पूसार देते हैं अच्छा लगेगा अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आलू मैस करने वाला होता है उससे हम इसे अच्छे से मैस कर लेंगे इसलिए मैंने आप लोगों से कहा था कि इसे हमें पीशने का जरूरत नहीं है तो अब इसे हम अच्छे से मैस कर लेते हैं है आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से पका हुआ है हमारा जो है स्टफिंग रेडी हो गया अब आशाel से ठंडा हो होने देते हैं जब तक बना लेते हैं हुल 20 से छिल लेते हैं और जिलने 네 को लिए कि तो यहो mere दिदू लिया है अब जुछ से में इसे कट कर लेती हूं तो इसे मेंध़ कर लोग सबना बीच से भी हम कट कर लेंगे कि अनुच अब जितना बड़ा चाहे हो तना रख सकते हैं है कि कि यहांप एसमेने मुले को कimaan कर लिया है अब पहुल ठीक आज़ते हैं नमक छल्दी पाउडर कौम करा च shrinking टो में अंदिगे करें कर लिभी के मुली के का थोड़ी देरा पकने देटे हैं जब तक हम लोग अचार का मसाला रेडि कर लेते हैं, तो यहां पर मैंने ले लिया है नमक और साथ में मैंने एक नीमू और हरी मिर्च को भी कट करके रख लिया है और अब लेते हैं हल्दी पौडर, धनिया पौडर जो अचार का मसाला में लगता है वो सारा हम यहां पे ले लेंगे मेरे पास मेथी पौडर और राइका पौडर नहीं है तो वो मैं नहीं ले रहे हूं जो भी मेरे पास मसाला है वो मैं ले रहे हूं हल्दी पॉडर धनिया पॉडर लालमिज पॉडर आमचुर पॉडर जीरा पॉडर कलमिज पॉडर और गरम मसाला यह सब यहां पे ले रही हूं और साथ में मैं लूँगे फोड़ा सा चाट मसाला जिसी की बहुत ही ज्यादा हमारा जो है आचार रेड़ी हो और अजवाइन और कलान जी ये भी इसमें हम डालेंगे की कि मचाशनी धтоящively दुस्ते के ऊशन के प्रूंपनों महीं करें हिए करणा की कहईये. जो दो southern मैंने रेड़ी इन गारी समफट और यहाँ पर देकित दृफ़ारा Siassamabamadu तो दोस्तो ने cell तो मैंने रेड़ी कर लिया है कि हमारे मूली कैसे हम भी और यह हरी मिचंफ प्रता इसमें पेख से himself ini tips कर लेंके सार्थ तया यह इसके पाद हम धू WRITE पूरते सब्सक्र दालेंगे से समें मिक्स कर लें दो सब़ाफ एक लमाना आचाल होने देंगे उसके बाद इसमें हम डालेंगे निम्बू का रस यहां पर मैंने एक पूरा निम्बू का रस डाला है और साथ में मैं इसमें डाल देंगे चाट मसाला जिसी के हमारा जो है अचार और भी ज्यादा टेस्टी हो जाए तो आप इस तरह से जरूर ट्राइ किजिएगा आप लोक कि अच्छा एक लिए और अब मैं बना लेती हूं यहां पराथा बनाना जो है स्टार्ट करती हूं बहुत ही टेस्टी लगता है ठंडी में तो मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है आप लोगों को कैसा लगता है मुझे कमेंट में जरूर बताईएगा और इसे ब जल्दी ये बन भी गया स्टफिंग जो बहुत ही जल्दी रेडी हो गया मैंने सोचा नहीं था कि इतनी जल्दी जो मैं खाना मतलब डेनर बना लूँगी पहले जैसे मैं बनाती थी लूँग प्रोसेस होता था पहले मटल को भूनती थी उसके बाद उसे ठंडा करती थी फिर पीसती थी फिर उसको भूनती थी तो वो ज्यादा टाइम टेकिंग होता था इस बार मैंने इस तरह से बनाया बहुत ही जल्दी ये बन गया मैं इस नास् में इसे बना सकती हूं है कि दो है अज़ें चुर्ण हमारा मटर पराठा रेडी हो गया है आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग लग रहा है देखने में बोहत ही जाए लग रहा है खाने में भी बहुत लगए गा तो यह कुछ अलग तरीके से जो है मैंने मटर पराथा बनाया कैसा लग आप लोगों को यह मुझे कमेंट में जरूर बताईएगा और इस तरह से सारा बना कर आप लोगों से मिलती हूं तो दोस्तों मेरा जहर डिनर रेडी हो गया है सर्दियों वाला डिनर रेडी हुआ है कि देखिए सर्दियों में गरम गरम खाना बहुत ही अच्छा लगता है इसलिए मैंने मटर पराठा बनाया है इसका आपको चौड़ी बना सकते हूं वह भी बहुत ही अच्छा लगता है और साथ मैंने मूली कांचार बना लिया है और अब मैं इसे जा रहे हूं खाले और आप लोग इसे जरूर ट्रेए किजिए इस रदी में बहुत ही अच्छा ल ना भूले और बिल आइकन को क्लिक करें नेक्स्ट वीडियो का नाटिफिकेशन के लिए और मुझे इसी तरह से सपोर्ट करते रहें तब तक के लिए ओके फ्रेंज थैंक्यू और बबाए झाल